नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड की तरफ से जो आपकी वैकेंसी निकाली गई है इंजीनियर्स का, तो इसका देखिए जो एग्जाम पैटर्न क्या होगा और साथ में syllabus इसके क्या हो सकते हैं, तो ये हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा और भी जो भी डाउट्स आपके होंगे रिक्रूटमेंट से रिलेटेड, तो वो सारा कुछ जो है इसमें क्लियर आपका हो जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखना, हम जो है इसमें आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताएंगे और साथ में जो है क्लास के रिगार्डिंग भी आपको बताएंगे कि जो है आपको कहाँ से स्टडी करना चाहिए। तो देखिए, यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं जो नंबर ऑफ वैकेंसी की आपका आया हुआ है इसमें, तो वो है आपका टोटल 200 है, जिसमें कि मैकेनिकल वालों का जो है इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। तो मैकेनिकल वालों के लिए इसमें अच्छा अपॉर्चुनिटी है। और इसका जो एवरेज जो सीटीसी रहता है आपका, यानी कि जो एनुअल जो पैकेज रहता है, तो वो भी काफ़ी हाई है। तो इस तरीके से आपको जो है ये जॉब को क्रैक कर ही लेना है किसी भी तरीके से। अगर आप लोग अच्छे से तैयारी करते हैं तो ज़रूर आप लोग जो है एग्जाम निकाल लीजिएगा। और इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट है, यानी कि जो अभी अवेटेड है अपना फाइनल ईयर सेमेस्टर एग्जाम देना चाहते हैं, तो वो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपको जो है रिजल्ट शो करना होगा at the time of document verification, या फिर जो भी आपको बुलाया जाएंगे वहाँ पे, तो उस समय तक आपका जो है आ जाना चाहिए। तो मोस्ट प्रोबेबली आप मान के चलिए कि जैसे ये इंटरव्यू होगा इसका, या फिर जब भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा ना, तो ये आपका मान लीजिए कि जुलाई या फिर अगस्त में ही होती है लगभग उस समय, तो तब तक तो रिजल्ट आ ही जाता है लगभग जो भी फाइनल ईयर में है। तो आप लोग इसे अप्लाई कर देना जो भी फाइनल ईयर में स्टूडेंट है। और ये आपका एप्लीकेशन ऑलरेडी ये स्टार्ट हो चुका है 3 मार्च 2021 से, लास्ट डेट इसका है 15 अप्रैल 2021 है। तो एग्जाम हम बात करते हैं आपका, देखिए 15 अप्रैल दिया हुआ लास्ट डेट है। तो आपका एग्जाम जो होगा ना, तो ये मई में मोस्ट प्रोबेबली ही आपका होगा, नहीं तो अप्रैल के लास्ट वीक में आपका हो सकता है। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखते हुए ही तैयारी करना अपना। और यहाँ पे देखिए जो इन्होंने शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया रखा हुआ था सिलेक्शन प्रोसेस का, तो इसमें इन्होंने जो है, अ, 3 स्टेजेस इन्होंने रखा हुआ है। एक आपका है पहला कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका है, जो कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपके लिए जाएंगे। दूसरा आपका है ग्रुप डिस्कशन का, ग्रुप टास्क का, और तीसरा आपका है पर्सनल इंटरव्यू का। तो इसमें देखिए जो आपके दिए हुए हैं, यानी कि जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपके होगा यहाँ पे आपका, तो इसमें देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसमें आपके 2 सेक्शन आने वाले हैं और इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग आपका नहीं है। तो ये आप लोग ध्यान रखना, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं, विथ नो निगेटिव मार्किंग है आपका यहाँ पे। तो आप लोग इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। और इसमें 2 पार्ट्स आपके आएंगे, पहला पार्ट आपका है जनरल एप्टीट्यूड का, यानी कि जो नॉन टेक्निकल पार्ट है, और दूसरा आपका है टेक्निकल पार्ट, यानी कि जो प्रोफेशनल नॉलेज जो भी ब्रांच से आपके आप बिलोंग करते हैं, तो उन्हीं से ही क्वेश्चन आपके इसमें से पूछे जाएंगे। तो इसमें टेक्निकल पार्ट जो है तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग तो तैयारी कर सकते हैं, जो भी आपके रिस्पेक्टिव जो भी ब्रांच है। और इसके लिए आप लोग प्रीवियस ईयर पेपर आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, जो वेरियस पी एस यूज़ के अभी एग्जाम हाल ही में कंडक्ट हुए हैं, जैसे कि आपका विजाग स्टील का हो गया, एन एल सी गेट का हो गया, इसके अलावा कोल इंडिया का हो गया। तो इन सभी में देखिए जो क्वेश्चन का जो पैटर्न रहता है तो वो लगभग आपको पूछने का इनका सेम ही रहता है लगभग। तो आप लोग पी एस यू का प्रीवियस सॉल्व कर सकते हैं और साथ में एस एस सी जे ई का भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं प्रीवियस ईयर पेपर। और इसके अलावा आप लोग जहाँ से भी आप लोग करते हैं तो वहाँ से आप लोग कीजिए, बट पीएसयू के जो पेपर होते हैं तो उसको आप लोग जरूर सॉल्व कर लेना, जैसे कि आपका कोल इंडिया का हो गया, इसके अलावा आपका विजाग स्टील का हो गया, एनएलसी गेट का हो गया, तो उनमें से आपको क्वेश्चन में भी आपको पैटर्न सेम देखने को मिल सकते हैं। हम यहाँ पे देखिए बात करते हैं आपका जनरल एप्टीट्यूड सेक्शन का। तो इसमें देखिए इन्होंने तीन सेक्शन को मेंशन किया हुआ है। पहला आपका है इंग्लिश लैंग्वेज, उसमें उसके बाद आपका है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, और तीसरा इसमें आपका इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल टेस्ट है। तो इन तीनों को हम लोग एक एक करके यहाँ पे जो है डिटेल में इसको समझेंगे हम लोग, और इसमें क्या प्रोबेबली आपसे पूछे जा सकते हैं तो वो चीज़ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो टेक्निकल का I hope कि जो है ये क्लियर आपको हो गया होगा कि इसमें जो क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे तो आपके ब्रांच से रिस्पेक्टिव से पूछे जाएंगे। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग उसको स्टडी कीजिए, हम आपको नॉन टेक में हेल्प करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले बात करते हैं आपका जैसे कि जो जनरल एप्टीट्यूड सेक्शन आपका है तो उसमें तीन पार्ट आपके दिए हुए हैं, इंग्लिश लैंग्वेज और उसके बाद आपका है क्वांटिटी एप्टीट्यूड, और तीसरा आपका है उसमें रीजनिंग का ही सेक्शन आपका है उसमें। तो इसमें जो इंग्लिश लैंग्वेज आपका जैसे दिया हुआ है ना यहाँ पे, तो इंग्लिश में देखिए टॉपिक आपसे क्या क्या पूछे जाते हैं और क्या पूछ सकते हैं आपसे, तो ये हमने यहाँ पे एक समराइज किया हुआ है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। तो इसमें मेनली आपको जैसे क्वेश्चन आपके आते हैं एरर स्पॉटिंग से। एरर स्पॉटिंग में आपके देखिए बहुत सारे टाइप के होते हैं, मतलब कि ग्रामर बेस्ड होते हैं, डिफरेंट टॉपिक्स होते हैं आपके, जिसमें कि आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आपका हो सकता है इसमें, जो कि इंपॉर्टेंट रहता है सबसे ज़्यादा। इसके अलावा आर्टिकल ऑफ प्रीपोजिशन से रिलेटेड आपके हो गए, स्पेलिंग टेस्ट से भी आपको पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन, जिसमें कि आपके स्पेलिंग दिया रहता है, रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड दिया रहता है उसमें आपको, और आपका मे भी उसमें डिफरेंट टाइप से क्वेश्चन आते हैं आपके। और इसके अलावा जो है क्वेश्चन आपका रहेगा पैसेज कंप्लीशन से भी आपको हो सकता है, पैसेज को कंप्लीट करने से भी रिलेटेड आपके रहते हैं। इसके अलावा एंटोनिम और सिनोनिम, तो ये दो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका है ही। तो इसके लिए वोकैब आपको अच्छे से तैयार करके जाना होगा, और साथ में कुछ वर्ड फॉर्मेशन के भी सेंटेंस रहेंगे और इडियम्स एंड फ्रेजेस भी आपके रहते हैं। तो ये सारे वोकैबुलरी सेक्शंस आपके रहते हैं। और इसके अलावा सेंटेंस इंप्रूवमेंट का भी रहेगा क्वेश्चन। सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आपका जैसे सेंटेंस दिया रहेगा उसको इंप्रूव करने की होती है। तो ये सारे देखिए जो टॉपिक्स आपके हैं ना, ये सारे आपके जैसे ग्रामर के ही अंदर में आ जाएंगे, जितने भी मतलब आपके सेंटेंस इंप्रूवमेंट हो गया, फिर एरर करेक्शन या एरर डिडक्शन से हो गया, या फिर आपके जो और भी रहते हैं जो कि ग्रामर से ही रहते हैं आपके fill in the blanks based, तो वो आपको प्रॉपरली ग्रामर के जो रूल्स होते हैं उसी के बेसिस पे रहते हैं। तो आपको जो है इंग्लिश का इन सभी टॉपिक्स को अच्छे से कवर करके जाना होगा। तो इनके लिए देखिए हमने ऑलरेडी इंग्लिश का जो है क्लास ऑलरेडी हमने स्टार्ट किया हुआ है। तो इसके लिए आप लोग कोल इंडिया का और साथ में जो है AAI का जो हमने वीडियो बनाया एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के लिए, इसमें देखिए हमने काफ़ी चीज़ अपडेट कर दिया है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का जो एग्जाम के लिए जो हम इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, तो इसमें हमने बहुत सारे चीज़ अपडेट किया हुआ है, जैसे वोकेबलरी पोर्शन हो गया और ग्रामर में भी हमने बहुत कुछ इसमें जो है चेंजेस किए हुए हैं, जिसमें कि आपको एडिशनल और भी इसमें मिल जाएंगे कंटेंट आपको, और साथ में ग्रामर का जो और साथ में जो वोकैब का पोर्शन है तो उसमें भी हमने और भी बहुत सारे वर्ड्स को ऐड किए हुए हैं, और वो जो है आपका एग्जाम ओरिएंटेड ही सारे आपको मिल जाएंगे। तो आप लोग जो है इंग्लिश के लिए अगर आप लोग कहीं से और नहीं पढ़ना चाहते हैं, केवल अगर डिपेंड रहना चाहते हैं नोट्स पे भी, तो आप लोग पढ़ सकते हैं। मेरा इंग्लिश का वीडियो और नोट्स देख सकते हैं, खासकर आप लोग एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का आप लोग देख सकते हैं।
और इसके लिए हमने एक स्पेशल क्लास भी स्टार्ट किया हुआ है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के लिए, जिसमें कि इंग्लिश में हमने पूरे डिटेल में कवर किया हुआ है वहाँ पे, और साथ में टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड किया हुआ है, तो आप लोग उसको जो है वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। और यूट्यूब में भी तो हम कवर कर ही रहे हैं यहाँ पे, और pdf हम आपको प्रोवाइड कर देंगे इसका, और ऑलरेडी हमने कर ही दिया है लगभग इसका pdf हमने इंग्लिश का जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा इसका। और बाद में लेटर ऑन अगर ज़रूरत पड़ी तो हम बाद में इसका स्पेशल एक वीडियो भी बना के या फिर pdf बना के आपको प्रोवाइड कर देंगे इंग्लिश लैंग्वेज का, स्पेशली फॉर HPCL exam के लिए। नहीं तो अभी के लिए आप लोग जो है इसे स्टडी कर सकते हैं, तो आपका जो है इंग्लिश यहाँ आपका भरपूर तैयारी हो जाएगा। और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आप लोग जो है एस पी बख्शी का ही बुक आप लोग परचेज कर सकते हैं, इसको भी स्टडी कर सकते हैं आप लोग, जो कि अरिहंत पब्लिकेशन का आता है। लेकिन अगर आप बुक पढ़ने जाइएगा ना तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा बोरिंग लगेगा या फिर आपको उतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाएगा कवर करने में। तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप लोग नोट से स्टडी कीजिए या फिर कहीं से भी कीजिए, हम नहीं करें हमारे से ही कीजिए आप यहाँ पे, बट आप लोग जो है टाइम यूटिलाइज ज़्यादा करना होगा आपको। और इसके साथ में प्रीवियस ईयर पेपर आप लोग सॉल्व कीजिए, जैसे कि आपका एन एल सी गेट विजाग स्टील का हो गया, कोल इंडिया का एग्जाम के जो हुए थे एग्जाम, तो उन सभी में इंग्लिश पूछे गए हुए थे, तो आपको आइडिया हो जाएगा क्वेश्चन किस तरीके से आए हुए हैं। और हम जो नोट्स तैयार करते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो उसी एग्जाम के ओरिएंटेड ही हम लोग बनाते हैं। और इसके साथ में देखिए और जो टॉपिक सबसे पूछे जा सकते हैं इंग्लिश में, जैसे आपका वॉइस चेंज यानी कि जो एक्टिव से पैसिव में आपका रहता है, नरेशन बेस्ड क्वेश्चन आपके रहते हैं, तो ये सारे जो है आपके ग्रामर बेस्ड पे ही रहते हैं, टेंस के बेसिस पे। तो सारे का सारा चैप्टर जो है ऑलरेडी हमने pdf में इंक्लूड किया हुआ है, तो आप लोग इससे स्टडी कर सकते हैं, तो आपका जो है इंग्लिश में काफ़ी अच्छा तैयारी हो जाएगा। अगर आप लोग पढ़ना चाहते हो अपडेटेड वाला आप लोग पढ़ना, हमने इसका स्पेशल क्लास शुरू किया हुआ है ऐप पे, ऐप का भी लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से भी आप लोग कर सकते हैं इसको। और इसके अलावा और भी आपके टॉपिक्स पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका फिल इन द ब्लैंक्स, ये भी ग्रामर पे ही बेसिस रहता है आपका। इसके अलावा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आपका है, तो ये जो है आपके ग्रामर मतलब ये वोकैब सेक्शन में आपका आता है यहाँ पे, तो ये सारे चीज़ हमने ऐड किया हुआ है इसमें, जो कि वोकेबलरी में आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जितने भी इंपॉर्टेंट है, और साथ में जो इडियम्स एंड फ्रेजेस है और एंटोनिम सिनोनिम्स है, तो ये सारे के सारे जो हैं आपके आते हैं वोकैब सेक्शन में, तो इसका हमने अलग से ऐड किया हुआ है इन दोनों से, इन जितने भी सेक्शन आपके हैं। और साथ में आपका जैसे रीअरेंजमेंट का भी दिया जाता है, तो ये भी सारे के सारे जो है आपके रीडिंग स्किल्स पे या फिर ग्रामर के स्किल्स के ही बेसिस पे होते हैं। तो ओवरऑल इंग्लिश की यदि बात किया जाए आपका, तो इसके लिए आप लोगों को कोई, अ, स्पेशल बुक फॉलो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप लोग हमारा वीडियो को देखते हैं या फिर pdf नोट्स को कवर करते हैं तो इससे भी आपका जो है हो जाएगा तैयारी। और बट आप लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप लोग बुक प्रेफर कर सकते हैं। एस पी बख्शी की बुक है, ये भी बहुत अच्छी बुक है, इसमें आपको सारे चीज़ मिल जाएंगे डेप्थ में। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए भी आप लोग अगर देख सकते हैं, इसका अगर मिलता है कहीं से तो उससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। नहीं तो पीएसयू का बहुत ही अच्छा है इसका, यानी कि जो ये देते हैं पेपर तो ये लगभग सबका सेम ही पैटर्न रहता है पूछने का। तो I hope कि इंग्लिश के रिगार्डिंग जो है डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। अभी भी आपको और कोई क्लैरिफिकेशन अगर चाहिए सब्जेक्ट से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट करना, क्योंकि देखिए जो पीएसयू का एग्जाम होता है ना तो वो कोई ज़्यादा डेप्थ में syllabus के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देते नहीं है।
और न तो एच ने यहाँ पे ये भी बताया हुआ है कि कितने मार्क्स आपके पूछे जाएंगे, कितने मार्क्स का आपका ये आएगा। तो आप लोग मान के चल सकते हैं जो नॉन टेक्निकल रहेगा तो जितने भी पार्ट आपका है तो सब में भी इक्वली डिवीजन किया जाएगा उनका, लेकिन कोई दिया नहीं है अभी तक। और अगर मान लीजिए आगे आ जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग जो है सभी सब्जेक्ट को इक्वली इंपॉर्टेंस देते हुए चलना, नॉन टेक्निकल और टेक्निकल दोनों को एक साथ में। फिर इसके बाद देखिए जो सेकेंड इसमें आपका है जनरल एप्टीट्यूड सेक्शन में, तो वो है आपका क्वांटिटिव एप्टीट्यूड है। तो देखिए जो क्वांटिटिव एप्टीट्यूड है, जिस तरीके से आप बाकी और एग्जाम के लिए आप तैयारी करते हैं, जो भी टॉपिक्स आपके आते हैं जैसे रेलवे का, एसएससी का हो गया, फिर पीएसयू का एग्जाम का हो गया, तो वो सिमिलर आपका इसमें भी पूछा जाएगा। तो मेनली इसमें आपको जो है ये सारे टॉपिक्स आपको फोकस करने होंगे, जैसे कि आपका डेटा इंटरप्रिटेशन का डीआई का हो गया, इसके अलावा time distance, percentage, average, decimal fraction, area, इसके अलावा मेंसुरेशन, टाइम एंड वर्क। तो ये सारे कॉमन टॉपिक्स है जो आप लोग स्टडी करते होंगे ऑलरेडी, तो ये आप लोग तैयारी कर सकते हैं, इसमें कोई स्पेशल क्लास की ज़रूरत नहीं है। और इसके लिए बुक भी फॉलो कर सकते हैं आप लोग, फास्ट ट्रैक मैथ की बुक आती है अरिहंत पब्लिकेशन की, ये सबसे बेस्ट बुक है किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए, क्वांटिटी एप्टीट्यूड का यदि हम बात करते हैं तो, क्योंकि इसमें जो है आपको कुछ शॉर्टकट तरीके मिल जाएंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बहुत सारे इसमें दिए हुए हैं, तो आप लोग इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और साथ में प्रीवियस ईयर पेपर आप लोग जरूर लगाना पी एस यूज़ के, जितने भी हाल ही में एग्जाम अभी हुए हैं, एन एल सी गेट का हो गया, फिर विजय स्टील का हो गया, या तो फिर आपको कोल इंडिया का हो गया, तो उनको आप लोग जरूर सॉल्व करके जाना, इससे आपको आइडिया मिल जाएगा पेपर का। क्योंकि जितने भी पीएसयू होते हैं तो लगभग जो है पैटर्न सब लोग एक ही टाइप का फॉलो करते हैं हर एक एग्जाम के लिए। और तीसरा सेक्शन देखिए इसमें जो आपका था वो है, इसमें इन्होंने लिख के दिया हुआ है इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल टेस्ट है। तो ये देखिए इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल टेस्ट इन्होंने लिखा हुआ है, लेकिन क्वेश्चन जो आपके आएंगे ना तो ये रीजनिंग जो क्वेश्चन आपके आते हैं उसी टाइप से ही आपके आएंगे। तो जनरली इसमें आपका क्वेश्चन आ सकता है जैसे एनालिटिकल रीजनिंग जो आपका रहता है इसमें मे बी स्टेटमेंट बेस्ड होता है। इसके अलावा सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन आपका रहेगा, जैसे पर्सन लोग रहते हैं सिटिंग करते हैं। इसके अलावा स्टेटमेंट और कंक्लूजन बेस्ड आपका रह सकता है, जैसे आपका रेलवे में पूछा था स्टेटमेंट और कंक्लूजन दे दिया था क्या इसका हो सकता है। इसके अलावा आपका ऑड वन आउट का हो सकता है, कोडिंग डिकोडिंग का, सिलोजिज्म्स के भी क्वेश्चन आपके रहेंगे। और साथ में एक क्वेश्चन आपका रहता है इसमें सिलेक्शन प्रोसेस टाइप के क्वेश्चन कि दिया रहेगा कि फॉलोइंग क्राइटेरिया रखी गई है सिलेक्शन प्रोसेस के लिए और स्टेटमेंट दिया रहेगा कि, कि कौन जो है सेलेक्ट हो सकते हैं। तो इस तरह के रीजनिंग के क्वेश्चन आपके आते हैं। तो मेनली आपको जो है थोड़ा सा इसमें जो है आप बैंक लेवल का जो क्वेश्चन आते हैं ना, आपके प्री का हम बात कर रहे हैं यहाँ पे क्लर्क का, तो आपको उस टाइप का भी क्वेश्चन प्रिपेयर करके जाने होंगे। यहाँ पे एसएससी और बाकी जो रेलवे के एग्जाम जो होते हैं तो उसमें से भी आपके आएंगे, लेकिन आप लोग थोड़ा सा बैंक वाला भी प्रिपेयर करके जाना, जो प्री लेवल का होता है उसकी हम बात करें, ज़्यादा हाई फाई करने की ज़रूरत आपको नहीं है। तो उतना अगर कर लेते हैं तो आपका जो है इंटेलेक्चुअल पोटेंशियल टेस्ट का भी यानी कि जो रीजनिंग का ही है ये आपका तैयारी हो जाएगा। तो इसके लिए आप लोग प्रीवियस पीएसयू का ही पेपर आप लोग सॉल्व कीजिए। और कॉन्सेप्ट सीखने के लिए अगर इन टॉपिक्स पे अगर आपका क्लियरिटी नहीं है तो यूट्यूब पे भी आप लोग देख सकते हैं, बहुत सारे वीडियो फ्री में अवेलेबल है। कोई स्पेशल कोर्स आपको परचेज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी नॉन टेक्निकल के लिए, सभी चीज़ जो है आपको काफ़ी कम रेट में ही आपको मिल जाएंगे सभी चीज़। कोई भी pdf हो तो वो जो है आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे, कोई ज़्यादा आपको स्पेशल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
तो यहाँ पे हमने देखिए नॉन टेक्निकल के बारे में पूरा देख लिया है और टेक्निकल का आप लोग अपने से ही कीजिए, उसमें कोई भी जो है और इधर से भी जहाँ से भी आप लोग पढ़ना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी हम लोग देख लेते हैं। अब जैसे कि आगे का जो प्रोसेस है आपका, जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, तो इसके बाद देखिए जो मेरिट लिस्ट आपका यहाँ पे तैयार किया जाएगा ना, तो ये कॉम्बिनेशन मतलब कि जो तीनों स्टेज आपके होंगे उन सभी को मिला जुला के आपके होंगे। जैसे कि पहला आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, उसके बाद ग्रुप टास्क जो होगा ग्रुप डिस्कशन होगा, उसके बाद फिर पर्सनल इंटरव्यू आपका होगा। तो इन तीनों को मिला के आपके होंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपका हर एक स्टेज जो आपके होंगे यहाँ पे, जैसे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है तो इसका वेटेज आपका रहेगा 85% है। तो रिटन टेस्ट आपका सबसे ज़्यादा मायने रखेगा क्योंकि इसका कंट्रीब्यूशन मतलब 85% रहेगा आपका। और इसमें देखिए मेन आपका जो फोकस रहना चाहिए कि इसमें जो डोमेन आपका है, जो डोमेन सेक्शन है दोनों का मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी उसमें आपको लाने हैं सेपरेटली। तो 50% आपका है यहाँ पे ऑल कैटेगरी के लिए। और इसके अलावे मिनिमम क्वालिफाइंग जो है ओवरऑल मार्क्स भी आपका है, जैसे जनरल एप्टीट्यूड और प्लस टेक्निकल, ये दोनों मिला के आपको जो है 60% लाने होंगे। 50% तो आपको एक जैसे अलग अलग सेक्शन में तो लाना ही है, फिर इसके बाद इंडिविजुअली दोनों कंबाइन करके भी आपको सिक्सटी सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपको लाने होंगे for U R E W S और साथ में आपका दिया हुआ इन दोनों कैटेगरी के लिए। और बाकी देखिए 54% है S T S C, P W D और O B C non creamy layer student के लिए। तो इस पर आप लोग काफ़ी अच्छे से फोकस करना और ध्यान देना यहाँ पर, क्योंकि मे भी हो सकता है कि कोई एक सेक्शन आपने छोड़ दिया, उसमें आपका 50% नहीं आया, ओनली 40% या और एक में आपने 90% लाया, तो आप लोग वहीं पर डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो इस पर आपको अच्छे से ध्यान देना है। फिर इसके बाद देखिए जो ग्रुप टास्क है आपका, तो इसका केवल 5% ही वेटेज है आपका, और इसमें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी आपको लाने होंगे जो कि 40% है U R E W S के लिए, 33.33% है एस टी एस सी और साथ में जो O B C non creamy layer के स्टूडेंट है। फिर उसके बाद देखिए जो पर्सनल इंटरव्यू आपका है, तो इसका 10% ही वेटेज आपका है। इसमें भी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है आपका 40% लाना होगा आपको U R E W S के लिए, और 33.3% है आपका एस टी एस सी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट और साथ में O B C non creamy layer student के लिए। तो आपका यहाँ पे देखिए क्वालिफाइंग करना हर एक सेक्शन में ये जरूरी है, तो इस बात पे भी आप लोग ध्यान देना अच्छे से। फिर देखिए जो फाइनल स्कोरिंग आपका जो किया जाएगा, तो इसमें भी ओवरऑल मिला के आपका जैसे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो गया, ग्रुप टास्क हो गया और पर्सनल इंटरव्यू हो गया, तो इन सभी को मिला के भी जो है आपका 60% होना चाहिए U R E W S का। अगर 100 मार्क्स का आपका टोटल ये रहता है तो उसमें आपको 60 नंबर लाना कंपलसरी है, तभी जो है आपका आगे का प्रोसेस होगा। और 54% है ये S T S C O B C non creamy layer student के लिए और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए कॉम्बिनेशन आपका होना चाहिए, जैसे ग्रुप टास्क या आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो गया, इसके अलावा जो ग्रुप टास्क आपका होगा पर्सनल इंटरव्यू होगा, तो सभी को मिला के आपको 60% लाने होंगे जनरल यू आर के लिए, और इसके बाद 54% आपका है S T S C O B C non creamy layer student के लिए।
तो यहाँ पे आपका ध्यान होना चाहिए इस पर, बहुत लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं। तो हर एक स्टेजेज आपका आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्वालिफाई करना। तो I hope कि यहाँ पे जो है आपको रिगार्डिंग एग्जाम पैटर्न और साथ में जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसका और जो syllabus है जो कि एक्सपेक्टेड हमने यहाँ पे बनाया हुआ है आपको क्लियर हो गया होगा यहाँ पे। और देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन कितना आएगा, कितने सेक्शन से, तो ये अब मेंशन नहीं किया गया है, यानी कि जो एच पी सी एल का जो रिक्रूटमेंट आया था, नोटिफिकेशन आए थे, तो उसमें उन्होंने नहीं बताया हुआ है और ना तो उन्होंने कोई टाइम का मेंशन के बारे में बताया कितना टाइम का होगा। बस उन्होंने ये दिया हुआ है कि निगेटिव मार्किंग आपका इसमें जो है नहीं आएगा। तो I hope कि आपका सारा चीज़ आप क्लियर हो गया होगा डाउट यहाँ पे। और देखिए कोई भी अगर और भी आपका एडिशनल कोई डाउट्स रहता है तो आप लोग कमेंट कर देना, हम उसका रिप्लाई जो है आपको ज़रूर देंगे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।